हम ये वाली पजामी बनाएंगे छः नंबर के गोपाल जी के लिए, बहुत ही इजी है। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले स्लिप नॉट बनाएंगे, ऐसे एक नॉट बनाएंगे। अब चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरह से हम टोटल थर्टी फोर चौंतीस चेन बनाएंगे। देखिए इस तरह से हमने चौंतीस थर्टी फोर चेन बना ली। अब यहाँ से देखिए एक और ये दो चेन स्किप करेंगे, धागा लपेटा, दो चेन स्किप करें, थर्ड वाली चेन में ये तीन लूप है, इनको एक साथ निकालेंगे, हाफ डबल क्रोशे करेंगे। नेक्स्ट वाली चेन में भी हाफ डबल क्रोशे करेंगे। तो इस वाले राउंड में हम सभी चेन्स में हाफ डबल क्रोशे करेंगे। देखिए धागा लपेटा और ये तीन लूपों को एक साथ निकाला, सभी चेन्स में हाफ डबल क्रोशे। तो ये करते जाते हैं। देखिए सभी में हमने हाफ डबल क्रोशे बना लिए। अब जो हमने दो चेन स्टार्टिंग में जो स्किप करी थी ना, इसको भी एक हाफ डबल क्रोशे काउंट करेंगे। तो इन्हें काउंट करेंगे तीन और तीन छः, ऐसे टोटल हमारे पास थर्टी थ्री तैंतीस हाफ डबल क्रोशे होने चाहिए। अब देखिए नेक्स्ट राउंड के लिए हम इसको जो है ये देखिए ऐसे पकड़ेंगे, इसको जोड़ेंगे यहाँ से। अब जोड़ेंगे कहाँ पे, देखिए एक चेन और ये सेकंड, जो दो चेन स्किप करी थी ना सेकंड वाली चेन, इसको भी हमने हाफ डबल क्रोशे काउंट किया, तो सेकंड चेन के अंदर डालेंगे ऐसे। अब ये जुड़ गए यहाँ से। देखिए अब ये देखिए यहाँ से हम एक और ये दो चेन बनाएंगे, दो चेन हाफ डबल क्रोशे और नेक्स्ट वाली चेन में भी ये देखिए हाफ डबल क्रोशे, ये लूप लिया, हाफ डबल क्रोशे। तो इस राउंड में भी हम सभी चेन्स में हाफ डबल क्रोशे बनाते जाएंगे, ऐसे हाफ डबल क्रोशे, ये ऐसे रो कंप्लीट करेंगे। देखिए ऐसे हमने ये वाली रो भी बना ली। हमारे पास total thirty three half double crochet होने चाहिए। हमने दो चेन को भी एक हाफ डबल क्रोशे गिना है, इसको काउंट करके थर्टी थ्री। अब देखिए यहाँ जो फर्स्ट और सेकंड सेकंड वाली चेन में हम स्लिप स्टिच करेंगे, तो ऐसे हो गया। अब यहाँ से एक और ये दो चेन बनाएंगे और अगली चेन में भी हाफ डबल क्रोशे करेंगे। तो इस राउंड में भी हम सभी चेन्स में हाफ डबल क्रोशे करेंगे। देखिए ये थर्ड राउंड है हमारा, तो देखिए एक दो राउंड हो गए, जैसे हमने इसमें ये राउंड बनाए हैं ना, तो टोटल हमें छः, ऐसे ही हमें छः राउंड रिपीट करते जाना है। एक दो तीन चार पाँच छः, छः राउंड ऐसे ही बनाने हैं thirty three half double crochet के। तो बनाते हैं इस तरह से हमने अपने राउंड बना लिए। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः राउंड बना लिए। अब यहाँ से हमने जो दो चेन है इसको भी एक हाफ डबल क्रोशे काउंट किया, इसको गिनते हुए हम एक दो तीन ऐसे गिनते हुए जो सेवनटीन्थ चेन है, सत्रहवीं चेन है यहाँ से, क्योंकि हमारे पास total thirty three half double crochet थे तो थर्टी थ्री चेन्स होंगी। जो सत्रहवीं चेन है उसमें हमने स्टिच मार्कर लगा लिया। स्टिच मार्कर नहीं है तो आप दूसरे कलर की थ्रेड भी लगा सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम ये फर्स्ट और सेकंड वाली चेन में स्लिप स्टिच करेंगे छः राउंड बनाने के बाद। अब यहाँ से देखिए स्टिच मार्कर निकालेंगे और ये देखिए इसमें क्रोशे को डालेंगे और स्लिप स्टिच कर देंगे। तो ये जोड़ लिया हमने, ये ऐसे, ये देखिए ऐसे जोड़ लिया हमने। तो अब हम यहाँ से देखिए, यहाँ से हमारे पास सिक्सटीन चेन रह गई, अब यहाँ से सिक्सटीन रह गई, इसको हम इसको काउंट नहीं करेंगे क्योंकि हमने स्टिच मार्कर से स्टिच इसको सॉरी स्लिप स्टिच से जोड़ दिया है। अब देखिए एक और ये दो चेन बनाएंगे, दो चेन एक हाफ डबल क्रोशे करेंगे, हाफ डबल क्रोशे मानेंगे और इसके नेक्स्ट वाले में भी हाफ डबल क्रोशे। तो अब हम यहाँ से सभी में हाफ डबल क्रोशे बनाते जाएंगे ऐसे। तो बनाते हैं ये हाफ डबल क्रोशे यहाँ से यहाँ तक total sixteen half double crochet होंगे। तो हमने ये सिक्सटीन हाफ डबल क्रोशे बना लिए। अब देखिए हमने दो चेन्स हैं, इनको भी हाफ डबल क्रोशे माना था, तो सेकंड वाली चेन जो सेकंड है ऊपर वाली चेन, इसमें स्लिप स्टिच करेंगे यहाँ से ऐसे। तो देखिए ऐसे बनाइए हमारा। अब यहाँ से हम एक और ये दो चेन लेंगे, दो चेन एक हाफ डबल क्रोशे हुए। अब अगले में धागा लपेटा नेक्स्ट चेन में डाला और धागा लपेटा इससे अगली चेन में भी डाला। अब इन सभी लूपों को एक साथ निकालेंगे, डिक्रीज़ करेंगे हम यहाँ से। तो दो हमने, दो स्टिच हमने डिक्रीज़ करे। अब नेक्स्ट सभी में हाफ डबल क्रोशे करेंगे और जो लास्ट की दो चेन है वो छोड़ देंगे, वहाँ पे भी हम डिक्रीज़ करेंगे ऐसे। तो सभी में हाफ डबल क्रोशे बनाते हैं, लास्ट की दो छोड़ देंगे, फर्स्ट दो में करेंगे और लास्ट के दो पर ये दो चेन हमने बनाए उसके बाद डिक्रीज़ किया है। देखिए अब हमने सभी में हाफ डबल क्रोशे बनाए, लास्ट के दो छोड़ दिए, लास्ट के दो में भी घटाएंगे, डिक्रीज़ करेंगे। धागा लपेटा चेन में डाला और नेक्स्ट धागा लपेटा चेन में डाला, सबको एक साथ निकाल देंगे। तो अब यहाँ से देखिए जो दो चेन्स थी सेकंड वाली चेन में हम ऊपर है स्लिप स्टिच करके जोड़ लेंगे ऐसे। ये देखिए ऐसे इतना ही आसान है। और दो चेन बनाएंगे, दो चेन, इसके बाद हर चेन में हम ये देखिए ये दो चेन के साथ वाली चेन में भी डालेंगे, हर चेन में हम हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे। इस रो में हमारे पास टोटल चौदह फोर्टीन हाफ डबल क्रोशे होंगे, ऐसे बनाएंगे। देखिए फोर्टीन हाफ डबल क्रोशे होंगे, बहुत ही इजी है। देखिए बनाते जाते हैं कि ऐसे हम सभी में हाफ डबल क्रोशे बनाते गए। लास्ट में देखिए चेन में डाला, हाफ डबल क्रोशे बनाया और जो हमने डिक्रीज़ किया था ना, घटाया था, ये देखिए इसके ऊपर भी एक ही चेन काउंट करेंगे। दो को एक बनाया था हमने तो एक ही चेन है इसको भी। तो देखिए ऐसे हम काउंट करेंगे, टोटल चौदह हमारे पास हाफ डबल क्रोशे होंगे। दो चेन को भी काउंट करके देखिए एक और ये दो। अब सेकेंड वाली जो चेन है ऊपर, ये देखिए दूसरी नंबर की, तो इसको स्लिप स्टिच करेंगे। तो अब इसके बाद हम दो चेन बनाएंगे, एक और ये दो, हल्के हाथों से बनाइए, टाइट ना करें ज़्यादा। अब यहाँ से चेन में डालेंगे, यहाँ से फिर डिक्रीज़ करेंगे। देखिए इसके साथ वाली ही चेन में डालेंगे हम ऐसे, और इसके अगली वाली चेन में घटाएंगे, सबको एक साथ निकालेंगे और अगली सभी चेन्स में डिक्रीज़ करेंगे, घटाएंगे, ओ सॉरी सिंग हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे सभी चेन में। बस दो चेन बनाने के बाद नेक्स्ट दो में घटाएंगे, मतलब एक ही बार घटाएंगे, जैसे हमने लास्ट राउंड में किया था, फर्स्ट वाले में जो स्टार्टिंग में जो था। अब इसमें हम सभी में हाफ डबल क्रोशे करेंगे और दो चेन छोड़ देंगे लास्ट की घटाने के लिए, डिक्रीज़ करने के लिए। देखिए ऐसे। अब लास्ट की दो चेन हमने देखिए यहाँ पे भी घटाएंगे और नेक्स्ट वाले में भी हाफ। अब इन सभी को एक साथ निकालेंगे। तो अब ये फर्स्ट और सेकंड वाली चेन में स्लिप स्टिच करेंगे ऐसे। अब इस राउंड के बाद एक और ये दो सभी चेन्स में हम हाफ हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे। तो हमने दो घटाए थे, एक यहाँ पर एक यहाँ पे, तो अब यहाँ पे इस राउंड में हमारे पास बारह डबल क्रोशे होंगे। लास्ट में थे चौदह, फिर हमने घटाए उसके बाद तो घटा के बारह होंगे, यहाँ पे भी बारह के ऊपर बारह बनाएंगे, तो बारह हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे। इस राउंड में हमें कोई घटाना नहीं है, कोई बढ़ाना नहीं है, तो इस तरह से हम बनाते जाएंगे। तो बारह होंगे टोटल हाफ डबल क्रोशे। देखिए अब फर्स्ट और सेकंड वाली चेन में डालेंगे और स्लिप स्टिच करेंगे। बारह हमारे पास इस राउंड में है और यहाँ से दो चेन बना के एक और एक दो, और एक और बार रिपीट करेंगे, बारह के ऊपर बारह हाफ डबल क्रोशे। तो ऐसे बनाते हैं। अब देखिए फर्स्ट और इस सेकंड चेन में स्लिप स्टिच करेंगे। आप चाहें तो यहाँ से एक राउंड और बना सकते हैं। मैं यहाँ से थ्रेड चेंज करूँगी, आप सेम कलर से भी रिपीट कर सकते हैं। एक चेन बना के थ्रेड को कट कर देंगे ऐसे। सेम हमें ये वाला भी बनाना है। देखिए जैसे मैंने यहाँ से लास्ट वाले राउंड में थ्रेड को चेंज किया है, आप सेम से भी कर सकते हैं। तो देखिए ऐसे अब ये वाला भी बनाते हैं। देखिए इसके लिए सबसे पहले एक स्लिप नॉट बनाएंगे, जो दूसरा वाला पार्ट है बनाने के लिए। यहाँ पे टोटल सिक्सटीन चेन्स होनी चाहिए, हमारे पास सिक्सटीन चेन है क्योंकि सेवन एक जो एक्स्ट्रा थी हमारे पास टोटल सोलह यहाँ पे, सोलह यहाँ पे, बत्तीस और एक तैंतीसवीं थी हमने यहाँ पे सत्रहवीं चेन में हमने स्लिप स्टिच कर दिया था उठा के जब जब हमने यहाँ पे बंद किया था। तो अब यहाँ से देखिए चेन में डालेंगे, सोलह चेन है इस राउंड में हमारे पास, तो स्लिप नॉट को डाल के थ्रेड को अटैच करेंगे एक चेन बनाते हुए और half double crochet same chain से करेंगे ऐसे। इस राउंड में हम देखिए ऐसे ये थ्रेड को साथ साथ बुन लेंगे ताकि ये निकले ना और दिखे भी ना, और सभी चेन्स में इसको साथ साथ बुनेंगे और सभी चेन्स में हाफ डबल क्रोशे करेंगे। तो करते हैं ऐसे ही कि इस तरह से हमारे सोलह बने। हमने इस वाले राउंड में भी, इसके बाद जब हमने अटैच किया था इस राउंड में भी सिक्सटीन बनाई थी, तो सिक्सटीन हाफ डबल क्रोशे बनाए थे। तो अब देखिए जो फर्स्ट वाली हाफ डबल क्रोशे के ऊपर चेन है, स्लिप स्टिच करेंगे यहाँ से ऐसे, तो सेम ऐसे ही रिपीट करते जाएंगे। उसके बाद हमने दो चेन बनाई थी यहाँ पे, दो चेन भी हाफ डबल क्रोशे ही काउंट करेंगे और न, अगली वाली चेन में यहाँ पे एक हाफ डबल क्रोशे और एक half double crochet next chain में डिक्रीज़ किया था, सबको एक साथ निकाला था और इससे आगे सभी में हाफ डबल क्रोशे बनाए थे। तो ऐसे ही रिपीट करेंगे, सेम यही पैटर्न यहाँ पर भी फॉलो करेंगे और लास्ट की दो चेन्स छोड़ देंगे डिक्रीज़ करने के लिए, घटाने के लिए। देखिए लास्ट की दो चेन है, ये चाहे तो आप वीडियो बैक करके भी देख सकते हैं, मैं आपको बता रही हूँ। ऐसे करेंगे, बैक करके भी देख देख सकते हैं। और और देखिए फर्स्ट और सेकंड वाली चेन में ये देखिए सेम ही है, स्लिप स्टिच करेंगे। और फिर यहाँ पे हमारे पास टोटल हमने घटाया तो सोलह थे, चौदह रह जाएंगे। इस राउंड में हम चौदह के ऊपर चौदह हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे। दो चेन बनाई और जो ये फर्स्ट वाली चेन है हाफ डबल क्रोशे, नेक्स्ट में भी हाफ डबल क्रोशे, दो चेन सहित फोर्टीन हाफ डबल क्रोशे, चौदह हाफ डबल क्रोशे करेंगे क्योंकि हमने दो चेन को भी हाफ डबल क्रोशे काउंट किया है। तो करते हैं, देखिए लास्ट में भी सभी में हाफ डबल क्रोशे करेंगे इस राउंड में। देखता देखा हमने घटाया था दो जो, उसके ऊपर भी एक चेन ही काउंट करेंगे, मतलब एक ही चेन मिलेगी क्योंकि हमने दो एक साथ ही बना लेते घटा के। अब यहाँ से सेकेंड वाली चेन में स्लिप स्टिच कर लेंगे। अब हमने एक राउंड तो हाफ डबल क्रोशे की बनाई, कुछ डिक्रीज़ नहीं किया। अब इस वाले राउंड में एक और एक दो चेन बनाएंगे और अगले वाली चेन में क्रोशिया को डाल के और इससे नेक्स्ट वाले में भी डाल के सबको एक साथ निकालेंगे। यहाँ से हमने घटा लिया और सभी में हाफ डबल क्रोशे करेंगे।
लास्ट की दो छोड़ देंगे, उसमें भी घटाएंगे। तो एक बार हमें घटाना है, एक बार बिल्कुल बिना घटाए उसके ऊपर रिपीट करना है। जैसे हमने यहाँ पे घटाया, यहाँ पे घटाया था तो यहाँ लास्ट वाली रो रिपीट करी, अब यहाँ पे हम घटाएंगे। देखिए पहले दो घटाए और सब में हाफ डबल क्रोशे किए और लास्ट की दो चेन्स में घटाएंगे, ऐसे एक और ये दो, इनको एक साथ निकालेंगे हाफ डबल क्रोशे। अभी देखिए फर्स्ट और सेकंड, सेकंड वाली चेन में स्लिप स्टिच कर लेंगे। अब इस राउंड में हम यहाँ पे हमारे पास ट्वेल्व होंगे क्योंकि हमने घटाया है तो एक चेन ही होगी इसके ऊपर, एक और ये दो चेन बनाएंगे और सभी में हम हाफ डबल क्रोशे करेंगे क्योंकि हमने यहाँ पे घटाया है तो फिर हाफ डबल क्रोशे मिलेंगे। तो इस राउंड में हम सभी में हाफ डबल क्रोशे करेंगे, बारह हाफ डबल क्रोशे होंगे दो चेन को काउंट करके। देखिए लास्ट में दो चेन छोड़ी, सभी में हमने हाफ डबल क्रोशे किया, बस स्टार्टिंग की दो चेन में घटाया था, इसमें भी ऐसे ये एक बार और यहाँ पे नेक्स्ट चेन में भी बनाएंगे हाफ डबल क्रोशे, ऐसे इन सबको एक साथ निकालेंगे। अब यहाँ पे देखिए जो दो चेन बनाई थी इसमें से फर्स्ट और सेकंड चेन में स्लिप स्टिच करेंगे ऐसे, ये क्रॉ ये थोड़ा सा धागा खींच गया क्रोशे हुक से, एक और ये दो चेन बनाएंगे। और इस राउंड में हमने घटाया था लास्ट वाले में, तो इसमें सभी में हम हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे और बारह हाफ डबल क्रोशे होंगे इसमें, बारह हाफ डबल क्रोशे होंगे। तो बनाते जाते हैं क्योंकि इसमें हमने दो घटाए थे स्टार्टिंग में और लास्ट में दो घटाए थे क्योंकि चौदह थे इससे लास्ट वाले राउंड में, फिर यहाँ पे बारह होंगे। तो ऐसे बना लिए। अब सेकंड वाली चेन, फर्स्ट इस सेकंड वाली चेन में स्लिप स्टिच करेंगे और एक राउंड और रिपीट करेंगे। बारह जो हाफ डबल क्रोशे हैं उनके ऊपर बारह हाफ डबल क्रोशे क्रोशे, दो चेन और सभी में हाफ डबल क्रोशे बनाते जाएंगे ऐसे। अब देखिए लास्ट में ये फर्स्ट और यहाँ से एक और ये दो, सेकंड वाली चेन में स्लिप स्टिच करेंगे और एक चेन बनाएंगे और थ्रेड को कट कर देंगे। अगर आप एक ही थ्रेड से एक ही कलर से पूरा पैटर्न बना रहे हैं तो एक राउंड और रिपीट कर लीजिए ये हाफ डबल क्रोशे की लास्ट में जो बारह ये हैं हमारे। तो ये देखिए ये जो हमने है ऐसे बनाए हैं, तो अब इसे बनाते हैं। यहाँ से हम दूसरे कलर का थ्रेड लगाएंगे। तो देखिए तो सबसे पहले ये बनाते हैं, स्लिप नॉट बनाएंगे। आप चाहें तो चेन में भी बना सकते हैं, चेन में भी हाफ डबल क्रोशे बना सकते हैं। और मगर जो हमने है ये मैंने चेन के, ये देखिए हाफ डबल क्रोशे के बीच में से बनाया है। आप कैसे भी बना सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। तो स्लिप नॉट को डालेंगे, थ्रेड को पहले अटैच करेंगे। ये देखिए एक चेन बनाते हुए और ये दो चेन। देखिए ये जो एक्स्ट्रा थ्रेड है इनको साथ साथ बुन लेंगे ताकि ये दिखे ना, निकले भी ना। तो हर चेन के बीच, sorry double half double crochet के बीच में हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे। आप चाहें तो चेन भी ले सकते हैं, आपको जैसे ठीक लगे। ये देखिए हाफ डबल क्रोशे के बीच में क्रोशे को डालेंगे, ऐसे बनाते जाएंगे।
ये देखिए, तो ऐसे ही वाला राउंड बनाते जाते हैं। तो देखिए ऐसे हमने बनाया। अब लास्ट में ये जो दो चेन बनाई थी, सेकंड वाली चेन में क्रोशे को डाल के स्लिप स्टिच कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे हाफ डबल क्रोशे की जगह सिंगल क्रोशे भी बना सकते हैं और एक चेन बनाएंगे, अपनी थ्रेड को कट कर लेंगे और, और इसे क्रोशे सुई की हेल्प से लूप्स में डाल के हाइड कर लेंगे। तो देखिए ऐसे, और सेम ऐसे इस तरफ भी बनाएंगे। देखिए ऐसे हमने ये बना लिया। यहाँ पे देखिए जो ये चेन है ऊपर इसको और ये वाली जो थ्रेड है इसको ऐसे निकालेंगे और एक चेन बना लेंगे, तो इसे क्लोज़ कर देंगे। तो अब यहाँ से ये क्लोज़ हो गया। अगली वाली चेन में ऐसे निकाल लेंगे, तो ये तो ये ऐसे क्लोज़ हो गया। अब देखिए हम यहाँ से बीच से जो हमारी चेन्स हैं, जो धागा है, ऐसे स्लिप not बनाएंगे। अब ये पैटर्न को पकड़ेंगे, यहाँ से देखिए बीच से देखिए चेन जो है, ये जो थ्रेड एक्स्ट्रा साथ साथ बुन लेंगे ताकि ये हाइड हो जाए। स्लिप not को डाल के अटैच करेंगे ऐसे एक चेन और ये दो चेन, दो चेन बनाई और अगली चेन में भी सिंग, सॉरी हाफ डबल क्रोशे बनाए दो और ये तीन हाफ डबल क्रोशे बनाए। एक्स्ट्रा थ्रेड को साथ साथ बुन लेंगे ताकि हाइड हो जाए। तीन हाफ डबल क्रोशे बनाए, एक चेन बनाई और एक चेन यहाँ से स्किप करके नेक्स्ट वाली चेन में हाफ डबल क्रोशे बनाए एक, इससे अगली वाली चेन में भी एक हाफ डबल क्रोशे बनाया ऐसे, और इससे अगली वाली चेन में भी हाफ डबल क्रोशे बनाए। तीन half double crochet three chain में बनाएंगे और एक चेन बनाएंगे और यहाँ से एक चेन स्किप करेंगे। ये देखिए यहाँ से एक चेन स्किप करेंगे, जब एक चेन बनाएंगे और नेक्स्ट वाली में डालेंगे और हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे। तो देखिए तीन हाफ डबल क्रोशे, एक चेन बनाएंगे और एक यहाँ से स्किप करेंगे। जब एक चेन बनाएंगे ना, जैसे एक चेन स्किप करेंगे तो ऐसे दो और ये तीन हाफ डबल क्रोशे बनाए, फिर एक चेन बनाई और यहाँ से एक चेन स्किप करके नेक्स्ट में फिर से तीन हाफ डबल क्रोशे बनाए। तो ऐसे ये पूरे राउंड में बनाते जाएंगे।
तो देखिए ऐसे बना। अगर कहीं पे आपके एक दो स्टिच कम ज़्यादा हो रहे हैं, जैसे यहाँ पे ज़्यादा बच रहे हैं, तो आप कहीं पे तीन की जगह चार भी बना लीजिए। एक आध जगह कम ज़्यादा होंगे, तीन की जगह चार भी बना लीजिए। जैसे मैंने यहाँ पे बनाया चार और यहाँ पे मेरे दो स्टिच बचे हैं, तो कोई बात नहीं, अगर दो स्टिच बचे हैं तो दो चेन बना लेंगे। दो, एक एक बचा है तो एक, दो बचे हैं तो दो बना लेंगे। तो मैंने एक ही जगह चार बनाए हैं, बाकी सब जगह तीन तीन बनाए हैं। अब देखिए फर्स्ट और सेकंड, सेकंड वाले में डालेंगे और स्लिप स्टिच करेंगे और एक चेन बनाएंगे। तो देखिए ऐसे बन गया। यहाँ से हम अपना ये डोरी डाल सकते हैं, तो ये ऐसे बनेगा। तो देखिए ये बन गई हमारी पजामी। देखिए जैसे ये है ना, हमने यहाँ पे डोरी डाली हुई है, तो ऐसे तो एक डोरी बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से आप अपने अकॉर्डिंग जितना लंबा चाहिए सत्तर से अस्सी चेन बना लीजिए। ये मैंने सेवेंटी फाइव चेन बनाई है। अब अपने थ्रेड को कट कर लेंगे। ये देखिए ऐसे अब हमने डोरी बना ली है। तो अब हम इसे डालेंगे अपनी पजामे में। तो देखिए यहाँ से हम ये ऐसे, ये जो हमारे पास स्पेस है ना, ये ऐसे इसमें डालेंगे, ऊपर नीचे ऐसे, ये देखिए ऐसे इस तरह से डालते जाएंगे। हमने अपना ये डोरी डाल ली और इसको टाइट करेंगे और इसको कट कर देंगे साइड से। चाहे तो यहाँ छोटे छोटे पॉम पॉम भी लगा सकते हैं, अगर ये पजामी है, डोरी बांधनी है तो इसे ऐसे ही रहने दीजिए ताकि चुभे ना, कंफर्टेबल रहे कान्हा जी को। तो ऐसे इसको ऐसे करके यहाँ पे बांध लेंगे तो ये कान्हा जी को आराम से आ जाएगी। तो देखिए ऐसे, तो सेम ऐसे भी ये देखिए इस साइड से ऐसे, तो सेम ये ऐसे बनाई है। तो ये हमारे छः नंबर के कान्हा जी के लिए पजामी है। ये बहुत ही इजी है और स्टेप बाय स्टेप बताए हैं। Thank you so much for watching.